Welcome my YouTube family. आज 7Stars Bhojan Recipe में मैं Evening Snacks बनाने जा रही हूँ, जो Evening Snacks streetfood है और मैंने पूरा घर में बनाया है। तो ये अखड़ा मसाला है, आखा मसाला होल स्पाइस है, आखा धनिया, सौंफ, जीरा, कमालपत्र, तिल, हरी इलायची, तज, लविंग, ब्लैक जो इलायची है वो, सिनेमन है, सब कुछ है जो फूल चक्र है। और ये बाकी के सूखे पाउडर मसाले है, करी पत्ता पाउडर है, हींग है, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर है। तो चलिए शुरू करते हैं प्री प्रिपरेशन। मैंने पहले पहले और बॉईल किया था आलू को और उसको छिलके निकाल दिए हैं। और ये प्याज कटा हुआ है और लहसुन, अदरक, ग्रीन मिर्च को भी रेडी रखा है। और ये थोड़ा नारियल भी मैंने क्लीन करके रखा है, peanuts है और ये green chutney रेडी रखी है। तो पहले मैं नॉन स्टिक पैन में हल्का खड़ा मसाले को स्लो पे मैं थोड़ा एक आधा मिनट उसको मैं रोस्ट करूँगी, उसका जो जो कच्चापन निकाल दूँगी। और इस तरह से रोस्ट करने से जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। तो आपको पर घुमाते रहना है, आधा मिनट एक मिनट अच्छे से घुमाते रहना है, एक एरोमा निकलेगा, एक खुशबू निकलेगी। वो ठंडा हो गया तो मैंने मिक्सर में इसको अभी पाउडर कर रही हूँ, पर ठंडा हो जाने के बाद ही आप पाउडर करना उसका। तो ये मसाला रेडी हो गया है और इसका कलर देखिए, इसका टेक्सचर देखिए। तो अब मैं इसमें लाल मिर्च, हल्दी, नमक, करी पत्ता, आ, फिर मैं ब्लैक जो आ, होता है ना सॉल्ट, rock salt, वो सब डाल दूंगी और एक मिक्सर का एक घुमा दूंगी ताकि वो एक मसाला मर्ज हो जाए, मिक्स हो जाए। तो चलो इस तरह से हो गया है। तो एक मिक्सर मैंने चला दिया, एक हल्का घुमा दिया, तो ये गोल्डन हल्दी की वजह से ये कलर आ गया। तो ये ऑथेंटिक स्टाइल का दाबेली मसाला है, ये प्रॉपर जो पुराने ज़माने का मसाला है और मैंने बहुत रिसर्च कर कर के ये मसाला रेडी किया है। तो फ्रेंड्स ये मसाला अभी मैं जितना आज चाहिए उतना निकालती हूँ। और इसमें इमली और गुड़ की जो चटनी होती है ना चाट की, वो इसमें डाल के उसको अच्छे से मिक्स करती हूँ। फ्रेंड्स ये ये स्टाइल से अच्छी दाबेली बनती है, प्रॉपर दाबेली बनती है। तो इसको मैं इस तरह से मिक्स करूँगी अच्छे से और इसको 10 मिनट्स रेस्ट दूंगी। ये देखिए इस तरह से इसका टेक्सचर है। और 10 टू 15 मिनट्स जब तक हम दूसरा काम कर ले तो ये अच्छे से जो पूरी चटनी है और मसाला है वो एक दूसरे से मर्ज हो जाएगा। तो इसको अब रखते हैं साइड में। तो अब मैं आपको दूसरा स्टेप सिखाती हूँ क्या करना है। हल्का तेल डाला मैंने नॉन स्टिक में और ये peanuts को मैं कुक करूँगी, उसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर करूँगी। कंटिन्यूअस एक minute medium to slow flame में घुमाते रहो घुमाते रहो, अच्छे से करना तो सब जगह से उसका प्रॉपर कुक होगा। तो इसको अच्छे से इस तरह से मैं जैसे बता रही हूँ, आप घुमाते रहिए और ये भी home made हो जाएगा। बाहर क्यों जाने का peanuts के लिए मसाला, हमारा घर का मसाला कितना अच्छा होता है। तो रेगुलर आपका मनचा मसाला डाल दो, जैसे मैं दिखा रही हूँ, धनिया पाउडर है, हल्दी, लाल मिर्च, काला नमक है, वाइट नमक है, धनिया पाउडर है, जो भी मसाला आपको चाहिए आप डालो, आपका मन पसंद है। आपको चाहिए तो काली मिर्च डालो, आपको चाहिए वो डालिए और इसको अच्छे से मसाले घुमा दो। ये आपके ऊपर है, ऑप्शनल है कौन सा मसाला चाहिए, आपके घर में क्या चलता है। तो इस तरह से मैंने देखो कितना अच्छा बन गया है। तो ये तो बाहर से भी अच्छा बन गया है, ये भी हो गया। अभी मैंने दो तीन चम्मच इसी पैन में तेल डाल के अभी तड़का दे रही हूँ, हींग, करी पत्ता और जीरा। इसको अच्छे से तड़का देने के बाद जो मैंने मसाला रेडी किया था ना दाबेली का, वो डाल रही हूँ। ये देखिए, ये ट्रिक है, ये आइडिया है, आप ऐसे करके देखिए आपके दाबेली कितनी अच्छी बनेगी। और ये बबल्स हो रहे हैं ना, इसको उसका कच्चापन दूर हो जाए, आधा मिनट जितना उसको मीडियम टू स्लो फ्लेम में कुक करना है। अभी जो लहसुन अदरक जो मेरे पास मैंने बताया था ना, वो डाला, चटनी बनाई है, लहसुन अदरक ग्रीन मिर्च और coconut थोड़ा ही डाला, इसकी चटनी बनाई और ये भी इसमें डाल दिया है। और इसको भी अच्छे से कुक होने देना है, आधा मिनट एक मिनट जितना, वो बबल्स ख़त्म हो जाएगा, टेक्सचर बदल जाएगा। इसमें अभी प्याज डाल रही हूँ, आपको जितना चाहिए। मैंने दो प्याज डाले हैं एकदम चॉप किया हुआ, और उसको भी घुमा रही हूँ। और इसको इतना अच्छे से घुमाना है ना कि वो सब मसाले अच्छे से मर्ज हो जाए। अभी इसमें boil potatoes मैश किया हुआ मैं डाल रही हूँ और अच्छे से उसको एक मिनट तक कुक करना है, घुमाना है, मिक्स करना है, अच्छे से हो जाना चाहिए। फ्रेंड्स, ये वाला दाबेली मसाला आपको कोई नहीं बताएगा, ये रियल प्रोफेशनल जो पहले के ज़माने का है। आजकल थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट इनोवेटिव हो रहे हैं, अपना अपना चॉइस है, पर ये ऑथेंटिक स्टाइल का दाबेली मसाला है और आप ज़रूर बना के देखिए और मुझे बोलना कैसा लगा ये मसाला, बहुत यम्मी है। अभी ऊपर से हल्का कोतमीर डाल दो, हरा धनिया, और उसको अच्छे से वापस एक बार घुमा दो और ये एक मिनट जितना आप कुक करना। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर, इसका टेक्सचर, ये कितना अच्छा लुक आ रहा है, प्रोफेशनल लुक है फ्रेंड्स। ये मेरी स्टाइल देखिए, ये करके देखिए, ये देखो कितना अच्छा लुक आ गया है। तो अभी मैं इसको ट्रे में, एक ट्रे में निकाल रही हूँ, जैसे बाहर मार्केट में करते हैं। तो ये ट्रे में मैंने एक निकाल दिया है, उसके ऊपर peanuts मैंने पूरा फैला दिया है। अभी प्याज मैंने सब जगह डाल दिया है, जैसे डालते हैं बाहर, और अभी coconut ग्रेटेड डाल दिया है। तो ये रेडी हो गया मेरा आज का। तो अभी पाव रेडी है, सेव, peanuts, green चटनी, प्याज, लहसुन की चटनी, ये सब रेडी हो गया। पाव देखो कितना दाबेली का बड़ा बड़ा है। ये मैं स्पेशल बनवाती हूँ जब मैं दाबेली बन घर में बनाती हूँ। फ्रेंड्स, पूरा मैंने मार्केट स्टाइल का बनाया है। ये देखिए पाँव इसका दाबेली का। जब ये बनाओ तो स्पेशल आप ऑर्डर से बनाओ। ये साइड में इसे कट करना है, ये पॉकेट कैसे बनाता है इसका ये ट्रिक है, आप ज़रूर देखिए, अच्छे से देखिए पॉकेट कैसे मैंने बनाया है। और अभी ये देखो पॉकेट रेडी हो गया है दाबेली का। तो स्टफिंग गिरेगा नहीं खाने के टाइम। मैंने पहले इसमें लहसुन की चटनी डाल दी है, वही थी पर थोड़ा लाल मिर्च इसमें मिक्स किया तो लुक थोड़ा चेंज हो गया। और ये green chatni है, इसमें साइड में इसको मिक्स करें। आपको जो चटनी आपको अच्छी लगे, आपके घर में जो पसंद है, चटनी में कुछ आपके ऊपर है। और अभी ये जो स्टफिंग है इसमें मैं डाल रही हूँ, अच्छे से भर भर के डालना है, दो तीन चम्मच जितना। ये देखो मैंने कैसे भर भर के ले रही हूँ और अच्छे से प्रेस कर रही हूँ। अभी इसमें मैं peanuts डाल रही हूँ ए, एक चम्मच जितना। और इसके ऊपर अभी मैं प्याज डालूँगी। आपको जो डालना है आप और भी कुछ डाल सकते हो। ये देखो तो ये दाबेली कैसे मैंने मार्केट स्टाइल बनाया है, streetfood Evening Snacks जो बोलते हैं। और ये green chatni लिए उसकी साइड में डुबोना है। ये ये भी रियल, यहाँ पे कोई नहीं, आप देखोगे ना streetfood गुजरात में ऐसे करते हैं। इस साइड में green chatni ऐसे मैंने डुबो दिया। अभी मैं बटर से दोनों साइड में इसको अच्छे से कुक करूँगी, उसको सेकाई करूँगी और एकदम परफेक्ट बन जाएगी Amul butter dabeli street food evening snacks. ये देखिए कितना अच्छे से, और कुक करना है तो अच्छे से करो, ऐसा नहीं तो फिर कच्चा ही खाओ, आराम से करो। अमूल बटर डाल दिया और इसको मैंने आधा एक मिनट अच्छे से प्रॉपरली कुक होने दिया। ये देखो आगे पीछे आगे पीछे मैं बार बार कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से। तो अभी मैं ये हो गया तो मैं ऐसे सब बनाऊंगी और ये साइड में सेव से कवर कर दूंगी। बहुत सारी जो पतली सेव होती है ना, उससे मैं पूरा भर दूंगी इस तरह से। देखिए आप देखो इस तरह से भर, तो ये टेस्ट अच्छा आएगा। घर का तो फिर घर का ही होना चाहिए, बाहर इतना कोई डाल के भी नहीं देगा। ये देखो इतना अच्छे से इसको अंदर अंदर तक डालना है। फ्रेंड्स ये हमारी दाबेली देखो, लुक देखो कितना अच्छा है। और मसाला डाला तो डबल हो गया। तो ये evening streetfood dabeli बन गई है। तो ये Evening Snacks जो हम लोग खाते हैं, कभी भूख लगी तो ये और भी सब मैं बनाने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरी सब दाबेली बन गई है। इसका लुक देखो, इसका टेक्सचर देखो, क्या तो ब्यूटीफुल है। कौन बोलेगा ये घर में इतना अच्छे से बनाया। हम चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं, हमारे ऊपर है। तो फ्रेंड्स अब ये मैंने आपको इतना अच्छे से मैंने सब सीक्रेट टिप्स ट्रिक्स आइडियाज़ दी है। आप ये बनाइए, यही वाले मसाले करें, घर में करें, फटाफट हो जाएगा, दस मिनट में हो जाएगा। आप ठान लो तो मसाला भी घर में, चटनी भी घर में, इसका लुक देखो और ये बहुत टेस्टी बनती है। मेरा मानो यकीन कीजिए, आप ज़रूर बनाइए, लाइक शेयर कमेंट कीजिए, कमेंट में लिखिए एंजॉय।